दोस्तों अगर आप भी सूर्यकुमार यादव और रिंकु सिंग को अच्छा बल्लेबाज मानते हो तो विडियो को जरू लैक किजिएगा दोस्तों साउथ एफरिका के खिलाफ दूसरे टी-20 मुकाबले में अचानक से सूर्यकुमार यादव को हुआ नजाने क्या जखके चोको की करदी बारिश रिंकु सिंग ने भी निभाया साथ इसकोर पहुँचा दिया साथवे आसमान पर बीज मैदान पर ऐसी बल्लेबाजी का नजारा देख कर उड़ गए सबके होश तो दोस्तो आकिरकार भारत साथ आफरिका के बीच दूसरे टी-20 मैच की पूरी बल्लेबाजी वीडियो में दिखाएंगे बने रही है गांत तक अब सबी को क्या लगता है कि रिंकु सिंग रोहित शर्मा सूरा कुमार में से कौन अच्छा बल्लेबाज है हमें जरूर बताईएगा तो चलिए अब शुरू करते हैं वीडियो दोस्तो आप तो जानते हैं कि भारत और साउथ ऐफरीका के बीच तीन मैच की टी-20 सीरीज का दूसरा मुकाबला सेंट जोर्ज ओवल के मैदान पर खेला गया जा इस मुकाबले में साउथ ऐफरीका टीम के कप्तान एडन मारकरम ने टॉस जीत कर पहले गेंदवाजी करने का फैसला किया और यह फैसला उनका बिल्कुल गलत साबित हुआ क्योंकि दोस्तों बहरत की टीम ने तो 10 ओवर के भीतर ही 100 रन बना कर साउथ ऐफरीका की टीम को आड़े हातो लिया क्योंकि यहाँ पर जब भारत के लिए पारी की शुरुआत यह ससवी जैसवाल और शुम्मन गिल ने करी थी तब दोनों बल्लेबाज अच्छा प्रदर्शन कर नहीं पाए इस दोरान यह ससवी जैसवाल मारको यांसन की अंदर आती हुई गेंद पर डेविड मिलर को कैच थमा बैटे और शुम्मन गिल भी शुमन रन पर आउट होकर लिजार्ड विलियम्स की गेंद पर LBW बोल्ल आउट हुए अब दोस्तों दो बड़े जटके 6 रन के कुल स्कूर पर लग जाने के बाद तिलक वर्मा और सुरा कुमार यादव ने पारी को संभाला जा इस दोरान तिलक वर्मा जो की अच्छी बल्लेबाजी कर रहे थे वो 29 रन बना कर ही चलते बने तो वहीं सुरा कुमार यादव न दोरान पूरा नहीं कर पाएंगे लेकिन दोस्तों वो आज मैदान पर पूरी तैयारियों के साथ उतरे थे सबसे पहले तो सुरा कुमार यादव ने च्छके चोकों की बारिश करना शुरू किया और 31 गिंदों पर 50 रन जड़कर सब को बता दिया कि वो अभी भी T20 के तो वहीं दोस्तों इस दोरान सुरा कुमार यादव ने 5 चोके और 3 जखकों की बदोलत 50 रन पूरे कर लेने के बाद अपने शतक की और आगे बढ़े और यहाँ पर सुरा कुमार यादव के शतक का इंतजार खबर बोले जाने तक पूरा भारत देश कर रहा है बेसबरी से वहीं दूसरी तरफ रिंकु सिंग ने यहां ताबर तोड बले बाजी करते हुए मुश्किल इस्तितीम से भारतिय टीम को निकाला और जहां एक तरफ एक के बाद एक विकेट गिरते चले जारे तो और भारत ने तीन विकेट मात्र 55 रन के कुल स्कोर पर ही गवा दिये ते वहां से रिंकु सिंग की बदोलत सूरकुमार यादव स्कोर को आगे बढ़ा पाए और इस बीच रिंकु सिंग के बले से भी सत्किय पारी देखने के लिए मिली और यहां पर दोनों बले बाजों का ऐसा प्रदर्शन देख लेने के पूरा बारत देश खुसी से जुम साउथ ऐफरीका के पसी ने चुटा कर रख दी हैं लेकिन अब आप क्या मानते हो साउथ ऐफरीका टीम के आगे भारत की बले बाजी को दसमें से कितने नमर दोगे अपनी कीमती राये हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा